नमस्कार दोस्तो आप सभी का स्वागत है हमारे यूटूब चैनल पर दोस्तो आज हम डिस्कस करेंगे इस वीडियो के मात्यम से आप अपना मोबाइल नंबर आधार कार्ड से चेक करें कनेक्ट है कि नहीं जब आपने आधार कार्ड बनवाया उस टाइम आपने कौन सा मोब मोबाइल नंबर आपका अभी चल रहा है और वो junto है एक्टीवीलि कामड कर रहा है यह नहीं या आपने जो मोबाइल नंबर दिया था वो अभी connected है कि नहीं तो ये website दोस्तो uidi.go.in तो इस website के उपर आपको जाना है directly ठीक है और scroll करना है निच्चे की तरफ आना है same page get अधार और निच्चे जो देख रहे हैं आप update अधार अधार services ये तीन options है ठीक है आपका mobile number आपके अधार कार्ड से connect है के नहीं इन तीन options में जो निच्चे देख रहे हैं आप अधार services उसके अंदर एक option है verify email mobile number तो उसके पर आप discuss करते हैं और get अधार कार्ड में जो भी details हैश के options आप देख सकते हैं तो accordingly आप एक-एक menu पर click करके check कर सकते हैं तो अब हम जाएंगे verify email mobile number आधार services में verify email mobile number के उपर जैसे हम click करेंगे तो एक नई window open होगी यहाँ पर तो यहाँ पर आपको click करना है और check करना है आपका mobile number आपके आधार कार्ड से connect है की नहीं आधार services में verify email oblique mobile number पर click किया जैसे ही त तो इसमें बिल्कुल clearly mention कर रखा है उपर जैसा कि हम देखेंगे कि check your email mobile number इन आधार you can verify your email address mobile number has been declared तो इसमें बिल्कुल clearly mention कर रखा है कि इस option के मादम से आप अपना mobile number आधार कार्ड से connect है की नहीं चेक कर सकते हैं और चेक करने का जो procedure है वो step by step आप follow किजी यह first में आपको अपना अधार कार्ड नंबर यहाँ पर डालना है जो कि 12 डिजिट का है यह मैं ऐसी डाल रहा हूं आपको अपना अधार कार्ड नंबर डालना है यहाँ फर्स्ट ओप्शन में सेकंड ओप्शन में आप अपना mobile number याद कीजी कौन सा है अगर वो activate है अभी आपके पास तो नई विंडो ओपन होगी जो कि मैं आपको screen के माध्यम से बताऊंगा screen source के माध्यम से तो फर्स्ट आपको अधर कार नंबर डालना है अधार कार नंबर डालना है सब आपको याद है या आपका registered है या actively अभी काम कर रहा है तो ये तीन steps हैं फर्स्ट में अधर करना में डालना है second में mobile number डालना है third में capture डालना यहाँ पे आपको ठीक है और फिर उसके बाद capture डालने के बाद आपको जो next option है उसके उपर क्लिक करना है send OTP ये capture right side में जो दिया गया है वो आपने डाला यहाँ पर फिर जैसे आपने send OTP क्लिक किया तो इस तरीक के message आएगा OTP send to your registered mobile डालना आपको यहाँ डालना है और फिर proceed to verify के उपर आपको क्लिक करना है यहाँ पर तो next page में आप क्या देखेंगे कि the mobile number match with our record अगर आपका mobile number registered है और actively अभी वो काम कर रहा है तो इस परकार का message आपके screen के उपर आएगा तो आपका mobile number काम कर रहा है और अगर आपका mobile number अधार कार्ड से रिजिस्टर नहीं है और आपने जो पहले mobile number दिया था वो खो गया है तो नए mobile number आप अधार कार्ड के साथ कैसे connect कर सकते हैं online इसके लिए आप अमारे इस channel के साथ बने रहे हैं और ज्यादा आप इस वीडियो को शेर कीजिए ताकि लोगों को awareness हो मालूम हो किस परकार से आप अपना अधार कार्ड mobile number के साथ चेक कर सकते हैं जो कि government की काफ़ी skims में यूज भी होता है